आइए स्टार्ट करते हैं अपनी एक्सरसाइज का नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है। Explain the concept of electric flux using mathematical expression of electric flux to show that how electric flux is maximum and minimum. आपने इसमें complete concept of electric flux बताना है और मैथमेटिकल एक्सप्रेशन भी बतानी है कि कहाँ पे फ्लक्स मैक्सिमम और कहाँ पे मिनिमम होता है। देखें ये जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स वाला टॉपिक है ना, जब हम अपने कॉन्सेप्चुअल वीडियोस कर रहे थे उसमें हमने काफ़ी डिटेल में देखा था। आए इसको दोबारा से देखते हैं कि बेसिकली इलेक्ट्रिक फ्लक्स है क्या। आपने शुरू में इलेक्ट्रिक फ्लक्स को डिफाइन कर देना है कि वही electric field lines passing through a certain unit area is called electric flux, ठीक है। यहाँ पे आपने इसको डिफाइन कर देना, बताना है कि इसको डिनोट किस तरह करते हैं। इसको फाई से डिनोट करते हैं, इसके नीचे ई लिखते हैं छोटा, विच मीन्स कि ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है। हम आने वाले चैप्टर्स में मैग्नेटिक फ्लक्स के बारे में देख रहे होंगे, तो इस वजह से इसको और मैग्नेटिक फ्लक्स को डिफरेंशिएट करने के लिए हम इसके नीचे स्मॉल ई लिखते हैं। और इसका मैथमेटिकल फार्मूला है ई डॉट ए, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड टाइम्स एरिया, और अगर हम उसका डॉट प्रोडक्ट को ओपन कर दें तो हमारे पास ई ए कॉस थीटा बचता है। एंड देन हमारे पास यूनिट है, ऐसे यूनिट जो हमारे पास हैं इसके वो है न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम, ठीक है। और वही हमने इसमें बताया कि अगर एट सर्टेन एंगल इसको रखें तो हमारे पास ये फ्लक्स का डेफिनेशन है। हमने इसमें केसेस बताए थे मैक्सिमम और मिनिमम फ्लक्स वाले, तो वहाँ इसको देख लेते हैं। सबसे पहले हमारा जो केस है जिसमें मैक्सिमम फ्लक्स है उसमें हमारे पास एंगल जीरो होना चाहिए इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया के दरमियान में। अगर हम बॉडी को इस तरह प्लेस करें, यानी कि वो जो भी हमारे पास ऑब्जेक्ट है उसको ऐसे प्लेस करें कि एरिया और इलेक्ट्रिक फील्ड के दरमियान एंगल जीरो बन रहा हो, तो हमारे पास फ्लक्स क्या होगा, मैक्सिमम। और अगर उनके दरमियान पे हमारे पास एंगल 90 डिग्री माना नॉर्मल के साथ इलेक्ट्रिक फील्ड का, तो हमारे पास उस टाइम फ्लक्स क्या होगा, जीरो होगा। और एट सम एंगल हमारे पास जो फ्लक्स होगा वो ई ए कॉस थीटा के इक्विवेलेंट होगा। तो यूँ आपने अपने पेपर में क्वेश्चन को डिफाइन करना है सबसे पहले, उसके बाद थोड़ा सा एक्सप्लेन करने के साथ आपने इसके तीनों केसेस को मैथमेटिकली भी एक्सप्लेन कर देना है।